Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज लेकर आए हैं हम class 8 hindi vyakaran का हमारा लास्ट टॉपिक जो हमने पढ़ा था क्रिया, उसके प्रश्नोत्तर आज हम करेंगे। तो इसको करने से पहले आपको मैं बता दूं कि Magnet Brains आपके लिए लेकर आ चुका है अद्भुत बैच। तो जल्द से जल्द इसका हिस्सा बनिए और अच्छे से पढ़ाई करिए। तो कैसे इसका हिस्सा बन सकते हैं आप? इसका हिस्सा बनने के लिए आपको एक नीचे नंबर फ्लैश हो रहा है, आप उस पर कॉल करिए, आप सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपके पास में एक लिंक दिया गया है, उस लिंक को भी आप क्लिक करके एक फॉर्म आपके सामने आएगा, उसमें आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन मांगी गई है, उसे फिल करिए और जल्द से जल्द आप तक सारी इन्फॉर्मेशन पहुंच जाएगी। तो अद्भुत बैच है, जल्दी से जल्दी ही इसका हिस्सा बनिए। ऐसा ना हो कि बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपसे मिस हो जाएं, क्योंकि ये शुरू हो चुका है बैच। ठीक है, तो चलिए आज के हम जैसे हमने बताया टॉपिक हम करने वाले हैं class 8 hindi vyakaran की क्रिया के प्रश्नोत्तर। चैप्टर हम पूरी तरीके से समझ चुके थे। अब जो हमने चैप्टर समझा हुआ था तो उसका रिवीजन करना ज़रूरी है। तो क्वेश्चन आंसर्स के माध्यम से हमेशा हम उसी चैप्टर को दोबारा रिवाइज कर लेते हैं, करते हैं ना हमेशा रिवाइज, और साथ ही साथ कुछ एक्सरसाइज भी हो जाती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारे पास प्रश्न आ रहा है, नाम धातु क्रिया किन किन शब्दों से बनाई जाती है, प्रत्येक का एक एक उदाहरण दीजिए। तो नाम धातु क्रिया हमने आपको पढ़ाई थी ना, तो वो किन किन शब्दों से बनाई जाती है ये पूछा गया है। तो देखिए क्या है, यहाँ संज्ञा धातु से बनी है। सबसे पहले तो संज्ञा से ए, संज्ञा से नाम धातु क्रिया बनी है। पहले जैसे यहाँ दिया है रंग रंगवाना, हाथ हथियाना, तो उसमें बताया था ना कि ऐसी जो नाम धातु क्रिया वो होती हैं जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और अव्यय से बनती हैं। तो इन्हीं को आज हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर इन्होंने क्या दिखाया कि आपका संज्ञा से आया रंग रंगवाना, हाथ हथियाना। दूसरा आ जाता है आपका सर्वनाम से जो नाम धातु क्रिया बनती है, अपना अपनाना, मैं मिमियाना। ये जो आपको जब मैंने नाम धातु बनाया तो कुछ जो क्रियाएं होती हैं वो स्वतः होती हैं जो धातु के रूप में होती हैं। सिंगल नाम धातु ऐसी क्रिया होती है जो बाकी पदों से बनाई जाती है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, नाम धातु। अर्थात दूसरे से नाम लेकर और दूसरे से जो धातु हम लेते हैं किसी भी पद से और फिर उसे हम क्रिया में कन्वर्ट करते हैं, जैसे हाथ हथियाना हो गया इस तरीके से। फिर है विशेषण से आ गए हम, गर्म गरमाना, लंगड़ा लंगड़ाना। हम्म, जैसे लंगड़ा व्यक्ति होता है उसको हम बोलते हैं ना क्या लंगड़ा के चल रहा है, तो चलना क्या है वो लंगड़ाना, वो लंगड़ा रहा है।
अब आ जाते हैं प्रश्न संख्या दो। प्रश्न संख्या दो में क्या है? प्रेरणार्थक क्रिया का प्रयोग करते हुए कुछ वाक्य लिखिए। प्रेरणार्थक क्रिया क्या थी? जब काम खुद ना करके दूसरों से करवाया जाता है तो वो कहलाता है प्रेरणार्थक क्रिया। जैसे यहाँ था, माँ धोबी से कपड़े धुलवा रही है, है ना, तो धुलवाना, इसमें दो तरीके से हमने प्रेरणार्थक क्रियाएं बनती हैं, एक ना और एक वा लगाकर। हुआ था ना, एक ना और एक वा लगाकर जो है प्रेरणार्थक क्रिया बनती है। तो इसको देखिए कैसे करेंगे हम। प्रेरणार्थक क्रिया का प्रयोग करते हुए कुछ वाक्य इस प्रकार हैं। मालिक नौकर से कार साफ करवाता है। तो अब यहाँ पर ये क्या देखिए है, यहाँ मालिक जो है नौकर से काम करा रहा है, तो ये क्या होगा, करवाता है। उसी तरह अध्यापक बच्चों से पाठ पढ़वाते हैं। अब यहाँ अध्यापक खुद काम नहीं करके बच्चों से पाठ पढ़वा रहे हैं। उसी तरह मालिक जो है वो नौकर से गाड़ी साफ करवा रहे हैं। फिर आते हैं, मैंने राधा से पत्र लिखवाया। अब मैं मैंने खुद पत्र नहीं लिखा, मैंने क्या किया, दूसरे से पत्र यानी कि राधा से पत्र लिखवाया। फिर तुमने माली से सिंचाई करवाई। अब यहाँ करवाने का काम किससे कराया गया, माली से। यहाँ खुद जो है व्यक्ति जिसके बारे में बात हो रही है वो खुद काम ना करके दूसरों से करवा रहा है। नेक्स्ट है, राधा ने कृष्ण से बांसुरी बजवाई। अब राधा जो है वो कृष्ण की बांसुरी पे मोहित थी, तो उन्होंने कहा कि भाई आप बजाइए, तो वो बजाने लगे। तो क्या हुआ, उन्होंने बजवाई, राधा ने कहकर कृष्ण से मुरली बजवाई। फिर है, तुमने मुझे शिक्षक से पिटवाया। अब भाई आपके स्कूल में ऐसा बहुत सा होता होगा, कई बार होता होगा, कोई बच्चा शरारत कर रहा है तो आप उसकी टीचर से शिकायत कर देते होंगे, तो टीचर क्या है उसकी पिटाई करते होंगे ना। तो वही चीज़ यहाँ पे हुआ, तुमने मुझे शिक्षक से पिटवाया। उसने हमें खाना खिलवाया। अब उसने क्या, भाई मुझे भूख लगी हुई थी पर मेरे पास पैसे नहीं थे, अब मैं क्या करता, तो मैंने कहा कि भाई मुझे भूख लगी, तो उसने मुझे खाना खिलवा दिया कि हाँ ठीक है, अब चलो तुम्हारे पास पैसे नहीं है तो हम खिलवा देते हैं। तो अब आपने यहाँ देखा कि ये प्रेरणार्थक क्रिया है। प्रेरणार्थक क्रिया क्या होती है, जहां पर हम खुद काम नहीं करके किसी और से काम करवाते हैं तो वो होती है आपकी प्रेरणार्थक क्रिया। अब आ जाते हैं क्रिया किसे कहते हैं। जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का बोध हो उसे क्रिया कहते हैं, है ना। जब कोई भी काम, कोई भी ऐसा वाक्य नहीं है जिसमें कोई क्रिया ना हो। ऐसे बेसिकली देखिए कुछ नहीं है तो है तो शब्द लगता ही है ना, तो है का जो मूल रूप है वो क्या होता है, होना। है का क्या होता है, होना। तो इसीलिए जो है कोई भी वाक्य ऐसा हो हिंदी में जिसमें क्रिया ना हो ऐसा संभव नहीं, क्योंकि बिना क्रिया के कोई वाक्य बन नहीं पाता है, उसमें क्रिया का होना जरूरी होता है। तो अब क्रिया किसे कहते हैं हमने बताया, जिस शब्द में किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। जैसे अखिलेश खा रहा है, दे, देवयानी खेल रही है। तो अब यहाँ पर खा रहा है, मेन क्रिया शब्द जो है वो खा है और बाकी रहा है ये क्या है, सहायक क्रिया। उसी तरह खेल आपकी मुख्य क्रिया है और रही है ये आपका क्या हो जाएगा, रही है सहायक क्रिया है। और ये दोनों आपकी जो खा है और खेल है ये आपकी क्या हो रही है, ये मुख्य क्रिया है। इसलिए मैं बता रही हूँ, वैसे ये क्वेश्चन कहीं आपसे पूछा नहीं गया है, कुछ नहीं है, लेकिन ये आपको पता होना चाहिए कि कभी-कभी सिर्फ एक क्रिया यानी मुख्य क्रिया से ही वाक्य संपन्न हो जाता है, लेकिन अक्सर जो है हमें वाक्य को कंप्लीट करने के लिए क्रिया के कुछ सहायक शब्दों को लेना पड़ता है। तो यहाँ पर वही आपको दिख रहा है, अखिलेश खा रहा है और देवयानी खेल रही है। तो इसमें खा रहा है और खेल रही है ये हमारी क्रिया है। अब आते हैं धातु किसे कहते हैं। क्या है, क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। अब इसको मैंने आपको समझाया था एक पेड़ के माध्यम से। अब जैसे ये हमारी सतह है, ठीक है, हम इसके नीचे एक बीज ऐसे करके बोते हैं, बीज में से क्या है, अंकुर फूटते हैं और उसी में से जड़ें निकलनी शुरू हो जाती हैं और ऊपर जो है वो धीरे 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 जो है वो पेड़ निकलना शुरू हो जाता है। होता है कि नहीं होता है, आप मुझे बताइए, ऐसे होता है ना। फिर इसमें पत्ते आते हैं, हम्म, फिर इसमें ऐसे करके पत्ते भी आना शुरू हो जाते हैं और कितने सुंदर लगते हैं। और कभी-कभी क्या है, इसमें ऐसे ऐसे करके फूल भी आ जाते हैं, फूल आ जाते हैं, है ना। और ये आपका पत्ते आ गए। तो यहाँ पर इस पेड़ में, इस ये जो भी हमारा पेड़ है, इसमें सबसे पहली बात क्या होती है आप हमें बताइए। कोई भी पेड़ वजूद में तब आता है जब उसकी जड़ वजूद में आती है। अगर उसका जड़ नहीं है तो पेड़ ऊपर बढ़ेगा ही नहीं। और पेड़ जैसे जैसे बढ़ता है उससे पहले उसकी जड़ें जो हैं वो ज़मीन में पक्की होती हैं। तो बेसिकली क्या हुआ कि पेड़ को खड़े होने के लिए क्या चाहिए, जड़ चाहिए। ये जड़ चाहिए। ये जो जड़ है इसको क्या बोलते हैं, इसको मूल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मूल बोलते हैं। उसी तरह क्रिया को बनाने के लिए भी, ये जो हम क्रिया की बात कर रहे हैं, ये क्रिया भी धातु से बनती है और धातु जो है वो क्रिया का मूल होता है। क्या होता है, उसका मूल होता है। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं, क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। जैसे खिल, दौड़, हंस, रह, चल, देख, खा, बैठ, बोल, जा। तो अब इसमें देखिए क्या है, जैसे अब ये लिख शब्द है, लिख शब्द क्या है, हमारा धातु है। अब इसे धातु कहा क्यों गया, क्योंकि इसी लिख शब्द से बहुत सारी चीजें बनेंगी। कैसे बनेंगी, अब देखिए हम क्या बोलते हैं, लिखना। क्या बोलते हैं, लिखना आता है। इसी से क्या आता है, लिखो।
फिर क्या आता है? लिखवाया। फिर उसके बाद क्या आता है? लिखो। देखिए आया ना कितना सारा, हम्म, हो गया। फिर उसी की तरह आप आ जाइए दौड़। दौड़ से क्या आता है, हम आपको दो तीन करके बता देते हैं, आपको समझ में आएगा। दौड़ से क्या होगा? दौड़ना, दौड़ो, दौड़वाया, है ना, ये हो गया। फिर आते हैं हंस। हंस में क्या होगा? हंसना, हंसो, हंस, हंसाया, है ना। देखिए आया ना। तो ये क्यों है? क्योंकि आप इसमें अगर देख रहे हो तो ये जो लिख है ये सब में आ रहा है, लिख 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 लिख। फिर उसी तरह दौड़ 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 सब में आया। उसी तरह हंस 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 सब में आया ना। तो ये इसको धातु इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि सब कुछ इसी से बन रहा है। जैसे पेड़ है, पेड़ में जड़ है लेकिन उससे तना है, टहनियाँ हैं, पत्ते हैं, फूल हैं, फल हैं, सब उसी से बन रहे हैं ना। अगर ये जड़ ना हो तो ये इस पेड़ में एक पत्ता तक नहीं आएगा। तो वही चीज़ यहाँ पर इसीलिए इसको बोला गया है। क्यों? क्योंकि उसी की वजह से ये सब कुछ होता है। अगर वो नहीं होगा तो यानी कि धातु नहीं होगी तो फिर क्रिया नहीं बन पाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। तो कर्म के आधार पर कितने भेद होते हैं, हमने दो पढ़े थे, सकर्मक और akarmak kriya. अभी क्या है पहले इनको देख लेते हैं। चलिए क्या है, कर्म के आधार पर क्रिया के मुख्य दो भेद होते हैं। पहला है akarmak kriya. अब जैसे नाम ही पता चल रहा है अकर्मक, यानी कि जिसमें कर्म नहीं है। अब कर्म क्या होता है आपको मैंने समझाया था पहले भी, जब एक्सप्लेनेशन करा रहे थे तो हमने समझाया था। कर्म क्या होता है कि जब हम काम कर रहे हैं तो उस समय करते समय हमें कोई ना कोई जो है उस काम का फल लेने वाला होता चाहिए होता है। जैसे मान लीजिए कि हम कोई चीज़ खा रहे हैं, एक तो सिंपल होता है कि मैं, हम खा, मैं खा रहा हूँ, एक एक सेंटेंस ये होता है। दूसरा होता है मैं खाना खा रहा हूँ। ये दो चीज़ें होती हैं। भाई जाहिर सी बात है आदमी अगर कुछ खा रहा है तो कुछ तो खा ही रहा होगा। अब उसे अगर व्यक्ति एक्सप्लेन नहीं करना चाहता कि वो क्या खा रहा है, तो जैसे आप किसी को नहीं बताना चाहते हो और वो पूछ रहा है कि तुम कुछ खा रहे हो, तो हाँ मैं मैं खा रहा हूँ, तुमने ऐसे बोलते हो। और अगर तुम किसी दूसरे को बताना चाहते हो कि हाँ हम कुछ खा रहे हैं, तो तुम क्या बोलते हो, मैं पिज़्ज़ा खा रहा हूँ। आपने ये दो चीज़ें बोली बोली ना। तो जब हम सिर्फ बोल रहे हैं कि मैं खा रहा हूँ तो उसमें कर्म मिसिंग है, क्योंकि आपके खाने का सीधा फल आप पर ही पड़ रहा है। वहां पर कर्ता है और क्रिया है, दो ही चीजें हैं। तो जाहिर सी बात है क्रिया का फल किस पे पड़ने वाला है, कर्ता पे पड़ने वाला है। कोई और चीज वहां पर है ही नहीं जिसके ऊपर उसका फल पड़े। लेकिन अगर जैसे ही आप बोलते हैं कि मैं पिज्जा खा रहा हूं, तो पिज्जा यानी कि अब जो है क्रिया का फल किस पे पड़ रहा है, पिज्जा पे पड़ रहा है, क्योंकि क्या खा रहे हो आप, आप खा रहे हो पिज्जा। अब ये चीज तो मैंने समझा दी आपको, बहुत कंफ्यूजन तब भी ये चीज रहेगा कि भाई हम कैसे पता करेंगे कि क्या कर्म है, तो उसका भी आसान तरीका बता देती हूँ। सिर्फ दो क्वेश्चन आपको पूछने हैं। क्या पूछने हैं? सिर्फ दो क्वेश्चन किसी भी स्टेटमेंट के साथ। एक है क्या और दूसरा है किसे। क्या करेंगे? सिर्फ आपको ये दो क्वेश्चन पता करने हैं। जैसे हमने बोला कि मैं खा रहा हूं, तो क्रिया से पहले आपको क्वेश्चन लगा देना है, क्या खा रहे हो। ठीक है, क्वेश्चन हमने लगाया, जैसे आपने बोला मैं खा रहा हूं, तो आपने सीधे क्वेश्चन जो क्या शब्द था कहाँ लगाया, क्या खा रहे हो। अब बताइए स्टेटमेंट में इसका उत्तर आपको मिल रहा है? बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है। तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, ये एक akarmak kriya हो जाएगी। मैंने आपको क्या बोला, यहाँ देखिए क्या है, जिस क्रिया का कोई कर्म नहीं होता अपितु उसका प्रभाव कर्ता पर ही पड़ता है, उसे akarmak kriya कहते हैं। अब जैसे यहाँ दिया है दीपाली रो रही है, अब यहाँ पर अगर दीपाली रो रही है तो हमने क्या बोला, क्रिया से पहले आपको क्वेश्चन लगाना है। कौन सा क्वेश्चन लगाना है, क्या, और दूसरा है किसे। सिर्फ यही दो आपको क्वेश्चन पूछने हैं। अगर इस क्वेश्चन के पूछने पे आपको उत्तर मिलता है तो वो सकर्मक क्रिया है, और अगर उत्तर नहीं मिल रहा है तो akarmak kriya. सिंपल एक फंडा है यहाँ पे। तो जैसे हमने यहाँ पूछा कि दीपाली क्या रो रही है, अब बताइए दीपाली क्या रो रही है, यहाँ पे दीपाली हटा दो, क्या रो रही है अगर हम यही बोले तो क्या उत्तर मिल रहा है आपको? बिल्कुल भी उत्तर नहीं मिल रहा। दूसरा आते हैं किसे, किसे रो रही है, ये भी उत्तर नहीं मिल रहा, तो ये हमारी कौन सी हो गई, akarmak kriya. अब आ जाइए अर्श तैर रहा है, अब वही तैर के पीछे आप के आगे आपको क्वेश्चन लगा देना है, क्या है, क्या तैर रहा है, क्या तैर नहीं रहा है, क्योंकि यहां पर अर्श कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, सीधी सी बात है, अर्थ कोई ऑब्जेक्ट है नहीं, अर्थ एक इंसान है, तो सॉरी अर्श जो है वो एक इंसान है, तो इसलिए हम उसके लिए कौन शब्द लगा सकते हैं, क्या नहीं लगा सकते, तो हमें उत्तर नहीं मिला। फिर आ जाइए किसे, तो किसे अगर हमने बोला किसे तैर रहा है तो वो भी नहीं मिलता, तो यानी कि ये हमारा अकर्मक है। अब यहां पर ये सीधे सीधे जहां कर्म मौजूद नहीं है वो हमारा akarmak kriya रहती है। अब आ जाते हैं दूसरे ऑप्शन पर, सकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया क्या होती है? जिस क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। अब कर्म पर पड़ने के लिए वाक्य में कर्म का होना जरूरी है। जो दो वाक्य हमने पहले पढ़े अभी कि दीपाली रो रही है और अर्श तैर रहा है, इसमें सिर्फ क्रिया और कर्ता ये दो चीजें थी, ठीक है, आप यहाँ पर आ जाइए। इस वाक्य में ये दीपाली करता है, क्रिया मुख्य क्रिया रो है और रही जो है वो हमारा सहायक क्रिया है। इसमें इस वाक्य में कर्म है ही नहीं कि वो हमारे इस फल को ले सके, तो इसलिए ये akarmak kriya के अंतर्गत आई है। अब हम आ जाते हैं सकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया को अब हम कैसे पता करेंगे? फिर वही दो क्वेश्चन हैं। हम्म तो जब हम कर्म का फल लेना चाहते हैं तो उसके लिए वाक्य में कर्म का होना भी जरूरी है। अगर कर्म नहीं होगा तो उसका फल कैसे लेगा? यहां पर देखिए क्या है, मेहताब खेत जोतता है। अब मेहताब क्या है सबसे पहले बताइए। मेहताब करता है क्योंकि वो काम को कर रहा है। दूसरा जोतता, जोतता जो शब्द है ये क्या है? मुख्य क्रिया है। क्या है ये? मुख्य क्रिया है। मैं आज से आपको सारी चीजें इसी तरीके से अलग-अलग करके बताऊंगी ताकि एक वाक्य में क्या-क्या चीजें होती हैं वो आपको पता हो। वैसे तो मैं जोतता है पूरी क्रिया बता सकती थी, एक्चुअल में वो पूरी ही क्रिया है, लेकिन तब भी मैं उसको भी बाइफरकेट कर रही हूँ ताकि आपको चीजें समझ में आए। अब है जो है वो हमारा क्या है? वो है सहायक क्रिया। क्या होती है वो? सहायक क्रिया। ठीक हो गया। अब ये आया खेत, अब ये बचा है खाली खेत वाक्य में, तो ये खेत क्या है? हमारा कर्म। खेत क्या है? ये हमारा कर्म है। अब ये कर्म है, इसको हम कैसे पता करेंगे? वही क्या लगाना है। अब हम बोले, हमने क्या बोला था, जो है क्रिया से पहले आपको क्या लगाना है। अब इस वाक्य का क्या क्वेश्चन बनेगा? क्या जोतता है। क्वेश्चन क्या बना? क्या जोतता है। हमने ये बताया ना। अब क्या जोतता है तो आपको उत्तर मिल रहा है, यहाँ पे हमें उत्तर मिल रहा है, बिल्कुल उत्तर मिल रहा है। क्या मिल रहा है? खेत जोतता है। ठीक है, दूसरा आ जाइए, क्या जोतता है या किसे जोतता है, दोनों तरीके से। क्या जोतता है? खेत जोतता है, किसे जोतता है? खेत जोतता है, दोनों का आंसर मिल रहा है। लेकिन अब आ जाइए, अधिराज गृह कार्य करता है। ओके, चलिए अब देखते हैं। अधिराज हमारा करता है, ठीक है, ये अधिराज हमारा करता है, करता है, ठीक है, करता है, ये करता हमारा मुख्य क्रिया है और है हमारा सहायक क्रिया है। हम्म, हो गया। फिर उसके बाद आते हैं ये गृह कार्य। ये गृह कार्य हमारा क्या है? ये एक हमारा कर्म है। कैसे है? अब देखिए क्या है, क्वेश्चन फिर से बनाइए। अधिराज क्या करता है, यानी कि अब चलो क्रिया से पहले क्या करता है, तो गृह कार्य करता है। आप क्या बोलोगे? गृह कार्य करता है। सिंपल उत्तर मिला ना, तो वो हो गया आपका सकर्मक क्रिया। तो ये आपको मैं यहाँ पर पूरी तरीके से अच्छे से समझा रही हूँ कि जहां पर कर्म हो वाक्य में वो आपका हमेशा सकर्मक क्रिया रहती है। और सकर्मक क्रिया के लिए आपको जो सबसे चीजें ध्यान रखनी है वो है ये दो क्वेश्चन जब आपको बनाने हैं। क्या बनाने हैं? जब आप ये दो क्वेश्चन बनाएंगे तो आपको अपने आप इसका उत्तर मिल जाएगा। ठीक है, तो हो गए, हमने दोनों भेद पढ़ लिए। अब आ जाते हैं सकर्मक क्रिया तथा akarmak kriya की क्या पहचान है। जो चीजें मैंने अभी आपको समझाई वही इसकी पहचान है, कर्म का होना और ना होना। देखिए क्या है, जब क्रिया से पूर्व क्या प्रश्नवाचक शब्द लगाने पर कोई उत्तर हो तो उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। सेम वही देखिए, रेयान पुस्तक पढ़ता है, अगर हमने यहाँ क्रिया से पहले लगा दिया क्या पढ़ता है, हमने लगा दिया तो उत्तर हमें क्या मिला, पुस्तक पढ़ता है। हमने क्या बोला, क्या पढ़ता है, तो उत्तर मिला पुस्तक पढ़ता है। फिर आते हैं वाक्य में पढ़ता है क्रिया के पूर्व क्या लगाकर प्रश्न बनाया, रेयान क्या पढ़ता है, तो उत्तर मिला पुस्तक, अतः पढ़ता है क्रिया सकर्मक क्रिया है। तो समझ में आया, तो क्या हो गया, ये एक सकर्मक क्रिया होती है। जो चीज मैंने जस्ट अभी आपको समझाई वही चीजें आपको यहां पर थ्योरिकल लिखनी है। जब क्रिया के पूर्व क्या प्रश्नवाचक शब्द लगाने पर कोई उत्तर ना बने तो उसे akarmak kriya कहते हैं। क्या बोलते हैं उसको, akarmak kriya. जैसे क्या है, जेबिल हंस रहा है, तो यहां पर आएगा। अब इस वाक्य में यदि प्रश्न बनाएं जेबिल क्या हंस रहा है, तो इनका कोई उत्तर नहीं बनेगा, अतः यह akarmak kriya है। ठीक है, क्योंकि क्रिया हमारी क्या है, हंसना। हंसना हमारी मुख्य क्रिया के अंतर्गत आया। ये क्या आया, हंसना हमारा मुख्य क्रिया है, और रहा है हमारी क्या है, ये सहायक क्रिया है। फिर उसके बाद आते हैं जेबिल। जेबिल हमारा क्या है, ये एक कर्ता है। ओके, तो अब यहां पर आप देख रहे हो कि कर्म इस वाक्य में है ही नहीं। ठीक है ना, जब कर्म है ही नहीं तो सीधे सीधे वो akarmak kriya है। और उसको अब आप कर्म है कि नहीं है इसको पता करने के लिए सिंपल आपको क्या करना है, क्या लगा दीजिए, किसे लगा दीजिए, उत्तर मिला तो सकर्मक, नहीं मिला तो अकर्मक। हम्म? अब आते हैं प्रश्न संख्या सात, सकर्मक क्रिया के कितने भेद होते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं। दो भेद कौन है, akarmak kriya और दूसरी होती है द्विकर्मक क्रिया। ये दोनों चीजें आपको क्या और जिसे किसे हमने बोला, किसे या किससे शब्द जो है हम लगाकर बताते हैं। ये चीज समझाई है मैंने, उसी को देखें यहाँ पर फिर से हम देखते हैं क्या है।
सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं, एकर्मक क्रिया और द्विकर्मक क्रिया। अब यहाँ पर है एकर्मक क्रिया, जिस वाक्य में एक ही कर्म हो उसे एकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे सत्यजीत पतंग उड़ाता है। अब इस वाक्य में पतंग एक कर्म है, इसलिए यह वाक्य एकर्मक क्रिया है। जिस वाक्य में एक कर्म हो उसे हम एकर्मक क्रिया ना कहकर सकर्मक भी कहते हैं। तो अब इसका क्या तात्पर्य है मैं आपको बता दूं। जहां पर जैसे ये बताया क्या सत्यजीत पतंग उड़ाता है, तो उड़ाता है ये हमारी क्रिया है। सिंपल हमने क्या बोला था, क्या लगाना है, दो हमने आपको वाक्य बोल, दो शब्द बोले थे ना आपको लगाने हैं, क्या और किसे, किसे या किससे, कुछ भी आप लगा सकते हो, ठीक है, किसे, ये दो वाक्य दो आपको लगाने हैं। इन दोनों में किसी एक का उत्तर मिले, ठीक है, तो वो आपका कहलाता है सकर्मक क्रिया या एकर्मक क्रिया। क्योंकि ये दो क्रियाएं, दो क्वेश्चंस हैं, तो यहाँ पर सीधे सीधे क्या है, हमें एक का उत्तर मिल रहा है। सत्यजीत क्या उड़ाता है, तो आपको उत्तर मिला सत्य, सत्यजीत पतंग उड़ाता है। तो यहाँ पर सिर्फ एक कर्म है, क्या है, सिर्फ एक कर्म है, तो इसलिए ये एकर्मक क्रिया, क्योंकि यहाँ पर आपको एकर्मक क्रिया मतलब एक और द्विकर्मक क्रिया मतलब दो होता है, तो यहाँ पर हमें सिर्फ एक का उत्तर मिलेगा, ये ध्यान रखिए, ठीक है। यहाँ पर अगर हम मान लीजिए जैसे हमने पूछा सत्यजीत किसे उड़ाता है, तो, तो भी आपको उत्तर मिल रहा है पतंग उड़ाता है, लेकिन उत्तर में एक ही चीज आ रही है, पतंग। क्या बोलो या किसे बोलो, दोनों ही जगह एक ही उत्तर आ रहा है, ठीक है। उत्तर क्या मिल रहा है हमको, सिर्फ एक मिल रहा है, इसलिए ये एकर्मक क्रिया है। एकर्मक क्रिया को सकर्मक क्रिया भी कहते हैं। अब आ जाइए यहां पर, द्विकर्मक क्रिया क्या होती है। जिस क्रिया में दो कर्म हो वह द्विकर्मक क्रिया कहलाती है। अब कैसे, जैसे देवांश दक्ष को फुटबॉल देता है। अब ध्यान से देखिएगा, आपको इन दोनों का मतलब समझ में आएगा। देवांश हमारा कौन है, ये करता है। क्लियर करते हुए मैं सारी एक चीज को चलती हूं मैं, करता है, देता है, ठीक है, देता है, ये हमारी क्या है, क्रिया है। अब इसी को सकर्मक या अकर्मक हमको पता करना है, ठीक है। अब यहां पर क्या है, देवांश किसे, क्वेश्चन आपको लगाना है क्रिया से पहले, देवांश किसे देता है, क्या देता है, किसे देता है, दक्ष को देता है, ठीक है। पहली पहला कर्म जो हमारा आया वो क्या है, किसे, ठीक है। दूसरा कर्म हमने क्वेश्चन पूछा दूसरा, क्या देता है, तो आपको दूसरा उत्तर मिला फुटबॉल देता है, अब समझ में आया? इन दोनों के से हम क्वेश्चन करेंगे और दोनों के ही आंसर आपको अलग अलग मिलेंगे। तो ये कहलाता है द्विकर्मक क्रिया। हम्म जैसे यहाँ दिया देवांश किसे देता है? दक्ष को देता है। दे, दे, जैसे यहाँ दिया देवांश किसे फुटबॉल देता है, तो आपको उत्तर मिला देवांश दक्ष को फुटबॉल देता है। फिर आया देवांश दक्ष को क्या देता है, तो आपने उत्तर देखा देवांश दक्ष को फुटबॉल देता है। तो यहाँ पर हमें इन दोनों ही क्वेश्चंस के अलग-अलग आंसर मिलेंगे। तो ये कह, क्योंकि इसमें दो कर्म हमारे निकल कर आते हैं, तो इसे हम बोलते हैं द्विकर्मक क्रिया। ठीक है, इन उदाहरणों में पहले वाक्य में देना क्रिया के दक्ष और फुटबॉल तथा दूसरे वाक्य में करना क्रिया के ये बगीचों और सिंचाई दोनों कर्म हैं। अब यहाँ पर यही चीज हम दूसरे में आ जाते हैं, यहाँ देना तथा करना क्रियाएं द्विकर्मक क्रियाएं हैं। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं माली, यहाँ पर माली हमारा क्या है? कर्ता है। हम्म फिर दूसरा आया आपका कर्ता, करता है, तो ये हमारा क्रिया हो गया, करना जो काम को करना ये क्रिया है। अब उसी तरीके से आ जाए, हमने क्वेश्चन पूछा माली क्या करता है, तो आपको उत्तर मिला क्या? सिंचाई करता है। ठीक है, ये आंसर मिला पहले का। फिर आपने दूसरा पूछा किसे करता है, क्योंकि माली किसे सिंचाई करता है, तो आपको मिला माली बगीचे की सिंचाई करता है, मिला ना, तो इसका दूसरे का भी आंसर मिल गया। तो इस तरीके से हमें जहां पर दोनों क्वेश्चंस के अलग-अलग आंसर मिलते हैं तो वो कहलाता है द्विकर्मक क्रिया। क्या कहलाता है? द्विकर्मक क्रिया। अब आते हैं प्रश्न संख्या आठ, रचना के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। तो अब ये जो हमारा था इसमें हमने रचना के आधार पर क्रिया के कितने भेद पढ़े थे, हमने पांच भेदों को पढ़ा था। ठीक है, अब हम उसको करने वाले हैं। हम्म, सारा हम फिर से रिवाइज करेंगे, बहुत ध्यान से सारी चीजों को देखिए, सारी चीजें हम रिवीजन करने वाले हैं। रचना के आधार पर kriya ke bhed कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। पहला है सामान्य क्रिया। जब क्रिया एक पद में हो उसे सामान्य क्रिया कहते हैं। सिंपल एक पद। अब पद का मतलब तो आपको पता है, यहाँ पर जैसे अब आप पद का मतलब पहले आपको समझा देती हूँ। यहाँ आप देख रहे हैं वाक्य माला बाजार गई, तो यहाँ पर तीन पद हैं इस वाक्य में। पहला पद क्या है आपका? संज्ञा पद माला। दूसरा, पहला आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा पद, दूसरा व्यक्तिवाचक सॉरी जातिवाचक संज्ञा पद, और तीसरा है क्रियापद। ठीक है, तो वाक्य में प्रयुक्त हुए शब्दों को पद कहते हैं। ये चीज ध्यान रखनी है, पद और शब्द एक ही एक ही चीज होती है, लेकिन जब तक पद स्वतंत्र है तब तक वो क्या है, वो शब्द है। लेकिन जैसे ही उसे हमने क्या किया, उसको हम एक वाक्य में लेकर आए, उसकी अपनी एक आइडेंटिफिकेशन बन गई जिसे हम पद कहते हैं। जैसे हम लोग हैं, हम लोग ऐसे घूमते रहते हैं, सब कुछ है, स्कूल गए, बाजार गए, बाजार में गए तो हम भीड़ का ही एक हिस्सा होते हैं, स्कूल में रहते हैं तो हम एक स्टूडेंट होते हैं। लेकिन जैसे ही हम घर में आते हैं हमारी एक आइडेंटिफिकेशन हो जाती है, हमारा नाम हो जाता है, हमारा पद हो जाता है कि मैं इस घर का बेटा हूँ, मेरा ये नाम है, ये हो जाता है ना। उसी तरीके से शब्द जब तक आज़ाद घूम रहे हैं तब तक वो शब्द ही रहते हैं, भीड़ का एक हिस्सा रहते हैं। लेकिन जैसे ही वो एक परिवार अर्थात वाक्य में आते हैं उनकी अपनी एक पहचान बन जाती है। हम्म तो यहाँ पर उन्होंने क्या बताया, सामान्य क्रिया में सिर्फ क्रिया एक पद में होती है। जैसे कि यहाँ पर दिया गया है माला बाजार गई और यह आम का पेड़ है, तो इसमें देख रहे हैं सिर्फ एक ही एक पद क्रिया में है। कभी-कभी क्रियाएं कैसे होती है, मैं बाजार जा रही हूं, तो जा रही हूं ये तीन पद हुए ना। तो यहां पर क्या बताया गया, सामान्य क्रिया में सिर्फ क्रिया एक ही पद में रहेगी। जैसे इसमें क्रिया का एक पद है, अतः यह सामान्य क्रिया है। नेक्स्ट आते हैं संयुक्त क्रिया। सामान्य क्रिया समझ गए ना, एक पद के लिए। संयुक्त क्रिया नाम से पता चल रहा है, यहाँ क्रिया दो से तीन शब्दों की, दो पदों की होगी। जैसे दिया है, जब दो या दो से अधिक क्रियाओं से बने क्रियापद एक क्रिया के रूप में प्रयोग हो तो उन्हें संयुक्त पद कहते हैं। यानी कि अब यहाँ पर दो या दो से अधिक पद जो हैं वो एक क्रिया के रूप में प्रयुक्त होंगे। कैसे होंगे देखिए, बढ़ई कुर्सी बना रहा है। अब यहाँ पर पूरी क्रिया है बना रहा है। अब यहाँ पर तीन पद हैं, पहला मुख्य क्रिया, दूसरी सहायक क्रिया और तीसरी सहायक, मतलब दो सहायक क्रिया और एक मुख्य क्रिया है। तो ये तीन पदों से बनकर एक क्रिया बनी है, बना रहा है, जहां पर बोध हो रहा है कि जो है वो बढ़ई काम कर रहा है। तो तीन पदों से जहां पर बनी हो उसे हम क्या बोलते हैं, संयुक्त क्रिया। जैसे रूपम नाच रही है, तो यहां पर नाच रही है जो है वो क्या कहलाएगी आपकी, पूरे तीन पदों की क्रिया है। कितने पदों की क्रिया है, तीन पदों की क्रिया है, इसलिए ये क्या हो जाएगी, संयुक्त क्रिया। हम्म तो अब देखते हैं आगे, इन वाक्यों में बना रहा है और नाच रही है संयुक्त क्रियाएं होंगी। क्यों? क्योंकि ये एक पद से नहीं तीन तीन पदों से बनी हुई है। बना रहा है क्रिया तीन क्रियाओं बना रहा और होना क्रिया से मिलकर बनी है। बना रहा, रहा का रहे और होना का है हो जाएगा, से मिलकर बनी है। जबकि नाच रही क्रिया नाचना, रहना, रही, रहा और तथा होना क्रियाओं से मिलकर बनी है। इसमें पहली मुख्य क्रिया है तथा इसकी इनकी क्रियाएं सहायक क्रियाएं। फिर उसके बाद पहली आपकी क्या है, मुख्य क्रिया है, फिर उसके बाद उनकी सहायक क्रियाएं उसके आगे लगी हैं।
अब आ जाते हैं नेक्स्ट, इसका उदाहरण देखिए यहाँ पर आपको हम दे रहे हैं, मुख्य क्रिया और सहायक क्रिया जो मैंने अभी आपको बताई। जैसे बढ़ई कुर्सी बना रहा है, इसमें मुख्य क्रिया और सहायक क्रिया, तो बना रहा जो है वो क्या है, मुख्य क्रिया है। बना रहा क्या है, ये मुख्य क्रिया में आ रहा है, बना, बना मुख्य क्रिया में, और ये जो रहा है जो है ये किस में आ रहा है, ये सहायक क्रिया में आ रहा है। उसी तरह रूपम नाच रही है, नाच जो है वो कौन सी है, मुख्य क्रिया है, जबकि रही है जो है वो क्या है, आपकी सहायक क्रिया के अंतर्गत आती है। तो समझ में आया ना मुख्य क्रिया क्या होती है। मेन जो हमारे एक्शन वर्ड होते हैं, उठना, बैठना, खाना पीना, हंसना, नाचना, बोलना, ये सभी हमारी क्या होती है, मुख्य क्रियाएं होती हैं। इनको पूर्ण करने के लिए कुछ हमें हेल्पिंग वर्ड्स की जरूरत पड़ती है। ये हेल्पिंग वर्ब्स जो होते हैं वही आपकी सहायक क्रिया कहलाती हैं। तीसरा आते हैं नामधातु क्रिया। अब नामधातु क्रिया क्या होती है? संज्ञा, सर्वनाम तथा विशेषण से बनी क्रियाएं नामधातु क्रियाएं कहलाती हैं। भाई जैसे खाना पीना, उठना बैठना, ये सभी हमारी क्या है, ये सब हमारी क्या है, ये मूल रूप से क्रियाएं हैं। लेकिन अब जो क्रियाएं हम बात कर रहे हैं नामधातु क्रिया, ये क्या बन रही है, संज्ञा शब्दों से बनाई जाएंगी, सर्वनाम शब्दों से बनवाई बनाई जाएंगी और तीसरा विशेषण शब्दों से बनाई जाएंगी। जैसे अब यहां पर आप कैसे देख रहे हो, किराएदार ने मकान मालिक का घर हथिया लिया, क्रिया यहां पर क्या है, हथिया लिया। अब ये जो हथियाना शब्द है ये क्रिया के अंतर्गत आया, लेकिन बना किससे है, ये बना हाथ शब्द से है, और हाथ हमारा क्या होता है, संज्ञा शब्द होता है। समझ में आया? संज्ञा शब्द है हमारा हाथ, उससे बना है हथियाना, जो कि बन गया एक क्रिया। समझ में आया? ये हमारी क्या है, एक क्रिया है। फिर दूसरा देखिए क्या है, मैंने अपनी कमीज रंगवाई, क्रिया क्या है यहां पर, कमी जो है ये रंगवाना, रंगवाई जो है वो हमारी क्रिया है। अब रंगवानी जो है ये किस मूल शब्द से बनी हुई है, ये बनी है रंग शब्द से। किससे बनी है, रंग से। और रंग क्या होता है, संज्ञा होती है, संज्ञा शब्द से बनी। उसी तरीके से आपके शब्द यहाँ पर जैसे सर्वनाम शब्द में क्या होता है, अपना, ठीक है। तो अब इसी से अगर हम क्रिया बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, अपनाना। हम्म उसी तरह मैं होता है, मैं से शब्द क्या बनता है, मिमियाना।
ठीक है ना। तो इसी तरीके से तीन संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से जब हम क्रियाएं बनाते हैं तो वो नाम धातु क्रिया कहते हैं। नाम धातु क्यों? क्योंकि हम इन्हें दूसरे पदों से धातु बना रहे हैं। क्रिया का मूल रूप धातु होता है ना, तो दूसरे पदों से हम क्या कर रहे हैं, हम इनकी धातुओं को बना रहे हैं। क्योंकि यहाँ पर देखिए हाथ धातु है और यहाँ रंग धातु है, और ये धातु हमने किससे ली है, हमने दूसरे नाम से ली है, यानी कि संज्ञा से ले ली है, इसलिए इसको नाम धातु क्रिया कहते हैं। नेक्स्ट आते हैं प्रेरणार्थक क्रिया। प्रेरणार्थक क्रिया में हम खुद काम नहीं करके हम दूसरे से काम करवाते हैं, तो उसे कहते हैं प्रेरणार्थक क्रिया। क्या है, जब कर्ता स्वयं कार्य ना करके किसी अन्य को काम करने को प्रेरित करता है, ऐसे वाक्य में प्रयुक्त क्रिया प्रेरणार्थक कहलाती है। जैसे हम खुद काम नहीं करें, हम दूसरे से काम करवाएं। यहाँ दिया है माँ धोबी से कपड़े धुलवाती है, तो यहाँ माँ जो है वो दूसरे को काम करने की प्रेरणा दे रही है, धुलवाने का काम खुद नहीं कर रही है, वो क्या कर रही है, दूसरे से करवा रही है, तो धुलवाती जो है वो प्रेरणार्थक क्रिया हो जाएगी। उसी तरह है प्रिया तोते को अमरूद खिलाती है। क्या है, तोते को अमरूद खिलाती है, तो यहाँ पर जो खिला, यहाँ पर खाने का काम कौन कर रहा है, बेसिकली जो है वो काम कर रहा है तोता, लेकिन जो है उसे प्रेरणा खाने के लिए कौन दे रहा है, प्रिया। ठीक है, तो इसमें ध्यान रखिए यहाँ पर एंड में वा और ना शब्द आते हैं। फिर आ जाते हैं पूर्वकालिक क्रिया। हमारा लास्ट जो है रचना के आधार पर भेद का, उसका लास्ट हमारा भेद है पूर्वकालिक क्रिया। क्या है, जो क्रिया मुख्य क्रिया से पहले होती है उसे पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। पूर्वकालिक क्रिया में अधिकतर क्रिया के साथ कर जुड़ा होता है, यानी कि ऐसी क्रियाएं हमेशा उसमें आप दो क्रियाएं देखेंगे, ठीक है, उसमें दो काम हो रहे होंगे, लेकिन एक काम जो है होने उसे पहले एक काम कंप्लीट हो चुका होगा। मान लीजिए जैसे हम अभी क्या है, मैं आपको काल पढ़ाने से पहले क्रिया पढ़ा चुकी हूँ, अगर मैं ऐसे बोलूँ तो, जैसे हमने क्रिया पढ़ रहे हैं, क्रिया के बाद हम क्या आएंगे, काल पे आएंगे। फिर हम जैसे बोल रहे हैं कि ठीक है मैं काल पढ़ाने से पहले आपको क्रिया पढ़ा चुकी हूँ, तो वहाँ पर क्या है, एक करने से पहले दूसरा कर चुकी हूँ, है ना, तो वो चीज़ है, वही चीज़। बच्चा रो रो कर सो गया, अब यहाँ पर दो क्रियाएं हैं, इसीलिए इसको पूर्वकालिक क्यों कह रहे हैं। एक तो रोना, यहाँ पर रो रो कर ये पहली क्रिया है, और दूसरी क्रिया सो जाना यहाँ पर दिया गया, लेकिन यहाँ पर एक क्रिया होने से पहले दूसरी क्रिया संपन्न हो चुकी है, उससे जस्ट पहले।
तो वो कहलाती है पूर्व। जो एक मुख्य क्रिया की हम बात करें उससे पहले एक क्रिया संपन्न हो चुकी होती है। फिर है रानी पढ़कर खेलने गई। अब यहाँ पर क्या है, दो क्रियाएं, पढ़कर और खेलने गई। यहाँ खेलने का जो काम है उसे करने से पहले वो पढ़ने का काम संपन्न कर चुकी थी, यानी कि पहले वो पढ़ चुकी थी। जैसे मम्मी बोलती है ना, पहले पढ़ लो फिर उसके बाद खेलने जाना, पढ़कर खेलने जाना। तो यहाँ पर क्या था, आपसे एक काम करने के बाद दूसरा करने, तो आप जैसे बोलोगे मम्मी मैं पढ़ चुका, मैं पढ़कर खेलने जाऊंगा, ठीक है, आप ऐसे बोलते हो। तो पढ़कर यानी कि पहले आप एक क्रिया संपन्न करोगे तब आप दूसरी क्रिया की तरफ आगे बढ़ोगे। जैसे मैं खाना खाकर टीवी देखूंगा, तो पहली क्रिया आपने खाना खाने की करी और दूसरी आप क्या करोगे, टीवी देखने की क्रिया करोगे, तो उसे पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। इन वाक्यों में रो रो कर तथा पढ़कर पूर्वकालिक क्रियाएं हैं, क्योंकि मुख्य क्रिया से पहले घटित हुई हैं। क्या हुआ, वो पहले मुख्य क्रिया से पहले घटित हो चुकी हैं। अब आते हैं क्रिया के सही रूप द्वारा वाक्यों को पूरा कीजिए। अब हमें क्या करना है, जो सही रूप से हमें इन वाक्यों को पूरा करना है। यदि तुम मेरी बात नहीं तो डैश। अब क्या होगा, अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो पछताओगे। हम्म, तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो पछताओगे। नेक्स्ट आते हैं, संभवतः कल हम लोग फिल्म देखने जाएंगे। क्या हो जाएगा, संभवतः हम लोग कल फिल्म देखने जाएंगे। फिर नेक्स्ट आते हैं, पिताजी सवेरे डैश समाचार हैं। तो क्या पढ़ते हैं, पिताजी सवेरे उठकर समाचार पढ़ेंगे। गरीबों की मदद करो, उन्हें डैश नहीं, उन्हें सताते नहीं हैं। क्या है, गरीबों की मदद करो, उन्हें सताते नहीं। दादाजी ने गरीबों को भोजन करवाया। क्या करवाया, उन्होंने भोजन करवाया। बाढ़ के कारण हजारों परिवार बेघर हो गए। बाढ़ आती है तो क्या होता है, बहुत सारे लोग अपने घर से बेघर हो जाते हैं। तो क्या हो गया, अब यहाँ पर आप देख रहे हो, मानेंगे, मानोगे पछताओगे, देखने जाएंगे, उठकर पढ़ेंगे, सताते हैं, करवाया, हो गए, ये सभी आपके क्या रहते हैं, ये सभी आपकी क्रियाएं हैं, हम्म, अलग-अलग भेद की। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित शब्दों के क्रिया भेद लिखिए। अब हमारे पास में यहाँ पर क्रिया भेद लिखना है। नहा कर, अब नहा कर जो क्रिया होती है, कर किसमें लगता है, हमेशा वो लगता है पूर्वकालिक क्रिया में। नेक्स्ट आते हैं भिजवाना। अब भिजवाना किसमें आता है, वो हमारा आता है प्रेरणार्थक क्रिया में। यहाँ पर हम काम किसी और से करवा रहे हैं। फिर आते हैं अपनाना। अपनाना किससे बना है, सर्वनाम शब्द से बना है। और जब सर्वनाम शब्द से हम किसी क्रिया को बनाते हैं तो वो क्या हो जाता है, नाम धातु क्रिया। नेक्स्ट है नाचती है।
अब नाचती है तो क्या हो जाएगा आपका? akarmak kriya. क्यों? क्योंकि इसमें क्या नाचती है या किसे नाचती है से कोई उत्तर नहीं मिलेगा। फिर है पढ़वाना, पढ़वाना आपका सीधे सीधे प्रेरणार्थक क्रिया होगा। ठीक, नेक्स्ट आते हैं, निम्न वाक्यों में से क्रिया शब्द छांट कर लिखिए। अब हमारे पास में यहाँ पर कुछ वाक्य दिए हैं गए हैं क्रिया शब्द छांटने, जैसे है शंकर किताब पढ़ रहा है। अब शंकर किताब अगर पढ़ रहा है तो उसमें kriya kya hai, सिंपल दिख रहा है, वो है आपका पढ़ रहा है। दूसरा, मोर नाचता है, तो क्रिया इसमें क्या हो गई, नाचता है। नेक्स्ट है चिड़िया चहचहाती है, तो इसमें kriya क्या हो जाएगी, चहचहाती है। नेक्स्ट है बालक पढ़कर सो गया। अब इसमें kriya kya hai, इसमें kriya है आपकी सो गया, क्योंकि पूर्वकालिक क्रिया को हम क्रिया के अंदर नहीं, क्योंकि वो काम पहले हो चुका है। फिर आते हैं वाल्मीकि ने रामायण लिखी, तो इसमें kriya kya hai, लिखी। तो हमने ये चीज कर दी। अगर आप इस तरीके के पूर्वकालिक जो आपकी जो क्रिया आ रही है, जिसे हम बोलते हैं पूर्वकालिक क्रिया, एक क्रिया के संपन्न होने से पहले दूसरी क्रिया हो चुकी होती है, तो वहां पर आप उसे कॉमा लगाकर लिख सकते हो, लेकिन ये मेंशन नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि वो क्रिया हो चुकी है, लेकिन वाक्य में मुख्य क्रिया जो है वो आखिर में आई हुई है, उसी को हम मेंशन करते हैं। अब हमें जोड़े मिलाने हैं, ठीक है, सामान्य रूप और धातु रूप। अब यहाँ पर ध्यान देखिए क्या है, पढ़ना, चलना, खेलना, हंसना, लिखना। अब पढ़ने का जो है वो धातु रूप क्या होगा, पढ़। दूसरा चलना का क्या होगा, चल। तीसरा है खेलना का खेल। चौथा हंसना हंस। पांचवा लिखना लिख। तो इस तरीके से ये आपके धातु रूप मिल जाएंगे, लेकिन एग्जाम में इस तरीके से जिगजैग में मत बनाइएगा। अब आपको क्या करना है, आंसर के सामने, क्वेश्चन के सामने आंसर लिखना है। जैसे यहाँ पर है पढ़ना पढ़, चलना चल, खेलना खेल, हंसना हंस, लिखना लिख। तो क्वेश्चन लिखेंगे, क्वेश्चन के आगे उसके आंसर्स को लिख देंगे, ये ध्यान रखना है। क्योंकि अगर आपने जो है ऐसे नहीं किया ना और आपने ऐसे जिगजैग लगा दिया तो काम वहीं का वहीं गड़बड़ हो जाएगा, वो काम आप मत करना, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सारे प्रश्न उत्तर क्रिया के और एक्सरसाइज हमने कंप्लीट करा दी, लेकिन यहाँ पर तो हमने रिवीजन किया, जो टॉपिक हमने पढ़ा था उसका हमने सिर्फ रिवीजन किया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम लेंगे टेस्ट। तो वो टेस्ट आपको अपने आप का खुद का टेस्ट लेना है। अब कैसे लेंगे देखिए, अगला जो हमारा वीडियो रहेगा वो रहेगा हमारा एमसीक्यूज बेस्ड, यानी इसी टॉपिक क्रिया पर हमारे एमसीक्यूज आएंगे। अब उन एमसीक्यूज के लिए जब हम कराने बैठेंगे तो उसमें आपको सबसे पहले क्या करना है, एक पेपर और पेंसिल लेकर बैठना है या पेन। उसमें आप जो जो हम क्वेश्चन दिखाते जाएंगे, मेरे आंसर बताने से पहले आपको आंसर लिख लेना है। फिर आप उसमें चेक करते जाना कौन सा सही है कौन सा गलत है, कौन सा सही है कौन सा गलत है।
सारे आंसर्स करने के बाद जब हमारा वीडियो एंड हो जाएगा तब आप वहाँ पर देखना कि आपके कितने आंसर सही हैं और कितने गलत हैं। अगर आपके जो है सारे सही आते हैं तो उसका मतलब आपके लिए टॉपिक पूरी तरह से क्लियर है। और अगर मान लीजिए तीन चार क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ है जो अभी आपके समझ में नहीं आई है। तो जिस भी बेस पे वो क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं, जिस भी टॉपिक पर हैं, उन्हें जाकर आप दोबारा एक्सप्लेनेशन वाले वीडियो में देखिए और समझिए। उसके बाद आपको फिर वो पूरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। तो Next Video हमारा रहेगा एमसीक्यूज का। अब हम आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट एक जानकारी देने वाले हैं, वो है आपके हमारे अद्भुत बैच की, जो हम आपके लिए लेकर आए हैं। अब ये क्या है, इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, चलिए जानते हैं। क्या दिया है, Adbhut batch for class six to eighth English medium के लिए, यानी कि सिक्स से लेकर एट्थ क्लास के लिए इंग्लिश मीडियम के लिए आपके लिए अद्भुत बैच शुरू हो चुका है। अब ये अद्भुत बैच में जो है उसमें क्या हम पढ़ने वाले हैं, अब मतलब आपसे हम बोल रहे हैं कि अद्भुत बैच आपको ज्वाइन करना है, तो आखिर इसमें आपको ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा। इसमें फ़ायदा होने वाला है कि आपको ये सारी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। जैसे a based on complete CBSE board syllabus रहेगा, यानी कि सीबीएसई का जो सिलेबस है उसी पे आपका बेस्ड पूरा सिलेबस आपको पढ़ाया जाने वाला है। इसमें डाउट सॉल्विंग सेशन होंगे, यानी कि बहुत सारे, जैसे हम लोग आपको पढ़ाते हैं तो बहुत सारे कंफ्यूजन रह जाते हैं, तो वो सारे कंफ्यूजन्स जो हैं वो हमारे इन डाउट सॉल्विंग सेशन में आप लेकर आओगे और आप हमसे क्वेश्चन पूछोगे, हम आपको उसके आंसर्स देंगे। तो जैसे अभी हम टॉपिक समझाते हैं तो कुछ जो है वो कहीं ना कहीं डाउट्स रह जाते हैं, तो वो कैसे करते हैं आप लोग कमेंट्स में देते हैं, लेकिन जब हमारा डाउट सॉल्विंग सेशन चलेगा तो हम जो है वो उसको तुरंत का तुरंत सॉल्व करेंगे। आप क्वेश्चन पूछिए और हम आपको उसका तुरंत आंसर दे देंगे। फिर आते हैं वन शॉट रिवीजन कराएंगे। जो भी चैप्टर्स आपको पढ़ा आपके सीबीएसई में हैं उन्हें हम फटाफट क्विक रिवीजन कराएंगे एक ही बार में, एक ही शॉट में। फिर आते हैं आप इनके ई नोट्स भी आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। सिर्फ आपको यहाँ पर वीडियोस के थ्रू, लाइव सेशन के थ्रू समझाया नहीं जाएगा, इसके नोट्स भी आपको दिए जाएंगे जो आप अपने घर में बैठकर आराम से पढ़ सकते हैं। फिर है टेस्ट और सॉल्यूशंस होंगे। अब जब हम सब कुछ आपको पढ़ा लेंगे तो अब आपके हम टेस्ट भी लेंगे। जब आप टेस्ट कर लोगे फिर उसके हम सॉल्यूशंस भी आपके लिए लेकर आएंगे, क्योंकि प्रैक्टिस मस्ट होती है। तो इसीलिए टेस्ट इसलिए लिया जाएगा ताकि आप कुछ अपने आप को चेक कर सको कि कहाँ कहाँ हमसे गलतियाँ हो रही हैं, फिर उन गलतियों को हम विद सोल्यूशन आपको सॉल्व करेंगे। तो इस तरीके से हर टॉपिक पे जब हमारा टेस्ट होगा तो वो टॉपिक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा मजबूत हो जाएगा, हमारे लिए अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिर हम देखते हैं माइंड मैप्स वीडियो, MIQs और MCQs बताएंगे। माइंड मैप्स बताएंगे कि किस किस तरीके से हमें सारी चीज़ों को जो है साथ में लेकर चलना है, क्या है। MIQs यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आएंगे और एमसीक्यूज यानी कि जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं वो आएंगे आपके हर सब्जेक्ट के हर चैप्टर के लिए लेकर। तो ये सारे फीचर्स आपको मिलने वाले हैं अद्भुत बैच के अंदर। अब ये किन किन सब्जेक्ट्स के लिए अवेलेबल है, तो इसमें सारे ही सब्जेक्ट आपके पैकेज में इंक्लूड किए जा रहे हैं, जिसमें आपका science, maths, social science, English, Hindi और संस्कृत, ये सारे सब्जेक्ट्स जो हैं आपके कवर किए जाएंगे इस अद्भुत बैच के अंदर। पूरा आपका सिलेबस कवर होगा। अब इसमें इस समय आपको ऑफर दिया जा रहा है, अगर आप अभी ज्वाइन करते हैं तो इसमें आपको 50% ऑफ मिल रहा है। इस पैकेज की जो भी कॉस्ट वैल्यू है उसमें आपको 50% ऑफ कर दिया जाएगा। और अगर आपने कोड यूज किया तो आपको एडिशनल 10% और ऑफ मिलेगा, तो वो आपका कोड रहेगा मैग्नेट 10। अगर आप इसको लगा देते हैं तो 50% तो मिल ही रहा है और उस पर 10% आपको और ऑफ मिल जाएगा अगर आपने ये कोड लगा लिया। देखिए कितना बढ़िया ऑफर चल रहा है। तो जल्द से जल्द, जल्द से जल्द आप लोग फटाफट अपने आप को एनरोल कराइए इस पैकेज में। अब इसका जो आप इसके बारे में अगर और डिटेल्स आप जानना चाहते हैं तो आपके लिए नीचे जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी एक लिंक दिया गया है, उसे क्लिक कर सकते हैं और उसमें सारी डिटेल फिल करके आप सारी जो है इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। और इसके अलावा आपको ये नंबर है seven zero four nine five nine seven four zero eight, इस कॉन्टैक्ट नंबर पे भी आप कॉल करके सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो जल्द से जल्द इतने बढ़िया ऑफर का फायदा उठाइए, फटाफट अद्भुत बैच को ज्वाइन करिए और सारे सब्जेक्ट्स की पढ़ाई आपके लिए बहुत ही बहुत आसान हो जाएगी, क्योंकि हम सारे ही फीचर्स आपको दे रहे हैं, हर तरीके से आपको पढ़ा रहे हैं, तो कोई भी सब्जेक्ट, कोई भी टॉपिक आपके लिए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं रहेगा। तो जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए। तो ये वीडियो यही समाप्त हुआ, मिलते हैं Next Video में। Thank you for watching, bye bye.